पवन सिंह को मिलने जा रही है भोजपुरी में सबसे बड़ी सुरक्षा। जी हाँ, आपको बता दें कि पवन सिंह का एक फ़ैन जो है उनके पास पहुंचा और अपने हाथों को काटा हुआ था और पवन सिंह ये सब कुछ देखकर उसे डांटने लगे। लेकिन फिर तुरंत जैसे ही बिहार पुलिस को इन सब चीज़ों की खबर लगी, बिहार पुलिस ने संज्ञान लेते हुए पवन सिंह को सुरक्षा प्रदान कर दी है। जी हाँ, आपको बता दें पवन सिंह भोजपुरी के एक बहुत ही बड़े चेहरे हैं और ऐसे में उन्हें अपने स्टारडम का खामियाजा भुगतना ही पड़ता है। आए दिन पवन सिंह के घर के सामने 400 से 500 लोग इस कोरोना काल में आकर जमे हुए हैं। लोग उनसे मिलना चाहते हैं। पवन उनके लिए ही अपनी बालकनी में आते हैं, वेव करते हैं, हाथ हिलाते हैं और फिर चले जाते हैं। लेकिन फैंस है कि मानने का नाम नहीं लेते। सभी फैंस को पवन से मिलना है, पवन से बात करनी है, पवन को छूना है। लेकिन ऐसे कोरोना के टाइम में इस तरह से रिस्क पवन सिंह नहीं ले सकते, ये सभी जानते हैं। क्योंकि ऐसे टाइम में अगर 400 से 500 लोग कहीं एक जगह जमा होते हैं तो इससे कोरोना फैलने का सबसे ज़्यादा डर है। इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए बिहार पुलिस ने चार जवानों को पवन सिंह के साथ रख दिया है। जी हाँ, पवन सिंह के साथ साए की तरह रहेंगे। साथ ही साथ अगर उनके फैंस उन्हें ज़्यादा तंग करेंगे तो उनकी क्लास भी लेते नज़र आएंगे ये पुलिसकर्मी। आपको ये भी बता दें, पवन सिंह काफ़ी समय से उनके घर के सामने जितने भी उनके फैंस जमा हो रहे थे, उन्हें लगातार ये कह रहे थे कि यहाँ से जाओ, ऐसे समय में मेरे यहाँ आना ठीक नहीं है। लेकिन फैंस थे कि मानने को तैयार नहीं थे। फैंस है कि पवन सिंह का सुन नहीं रहे थे और ऐसे में पवन सिंह को बिहार पुलिस ने एक सुरक्षा दी है। साथ ही साथ अब पवन सिंह के घर के सामने लोग जमा नहीं हो सकते हैं। कोविड को ध्यान में रखते हुए सारा कुछ किया गया है। साथ ही पवन सिंह की सुरक्षा को भी ध्यान में रखते हुए जिस तरह से लोग उनसे मिलते हैं, जिस तरह से लोग उनके पास आते हैं, बिहार का एक जाना माना नाम है पवन सिंह, बिहार की शान है। इससे मद्देनज़र रखते हुए बिहार पुलिस ने उन्हें ये सुरक्षा प्रदान की है। आपकी क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।